हलो गाइज वेलकम बैक तो मैं चैनल तो आज अकीशा इस कॉनर बन रहे है चॉकलेट चिप्स और बहुत ही इजी बहुत ही कम इंगरेंट हमारी चॉकलेट चिप्स बनकर तयाद हो जाएंगे बिना अवन के हम बनाएंगे और बहुत ही जल्दी जपट कुपी बना सकता है य गाजान है तो आज अज़ाए सब्सक्राइब निगकल दिने और लुकाट था ने प्यार हैं यौह तो बहुते अच्छा स्नाक है यह मेहानों कहां कि भी सब कर सकते हैं और बहुत करणूची मान चॉकलेट चॉकलास में कर रेडि हॉआ है तो अब देखे मने बना तोड़क तो चम्मच में रिफाइन डॉय और दो चम्मच ही मैंने कोपोडर और यह बनी डाइसन्स लिलिया है सिर्फ 2-3 जीजह मैंने बताई थी नामको तो सिर्फ इतनी जीजह जाएंगी इसमें तो मैंने चेकक अमें दालिया है ना इसको मैंने बड़े बोल में ट्रांसर लिया है और इसमें तो मैंने नमक डाल दिया है और रिफाइन लिया था दो चम्मच मैंने रिफाइन लिया है और इसके बाद मैं दो से तीन चम्मच मैंने तो चम्मच ही डाली है आप उसे बड़ा भी सकते हैं इस मीठा अपने हिसाब से रख सकते हैं मैंने पार्डर शुगर ली ह जाएगा और थोड़ आप पर क्वालिटी तो ज्यादा भी ले सकता कि फिलेवर आए थोड़ अच्छा सा अब इस सब चीज़ों को मिला लेना है अच्छे से हमारा ओयल है उसको अच्छे से मिला लेंगे तो मैंने जल्दी वीडियो बहुत लंबा हो जाता है इसलिए मैंने बहुत लिए तो आप नॉमल पानी इसको मुट लीजे अच्छे से वह दो सौर्ट नहीं रखना है भद दा टाइट भी नहीं रखना है अब इसके दो पोशन कर लीजिए तो दो पोशन मैंने एककोल ओन्टेटी के मैंने दो पोशन कीजिए तो मैंने कोको पार्टर लिया इसको मैं से मिला दूगी चाहें तो अब अलग से डो पना सकते हैं लेकिन मुझ लिए एक साथ में बहुत जाता महनत भी लगी है इसमें बहुत थोड़ा से पानी लेजिए और इसको मिला देजिए तो यह देखिए मैं इसको कोको पार्टर को अच्छे से मिला देती हूं यह मैंने मिला लिए एक लिए तो पानी लगेगा और थोड़ी से घलग से महदत हैं बस इसको मिलाना एक तर देखिए महां से पानी किया इसको अच्छे से मिक्स करिया है जो माल को बार्टर्दाना तो यह देखिए तो एकल एकल कॉंटिटी बंब्रें थैं अब मैंने यह कि आप Dw Rocky कोई भी समंधी जो जो इसमें दाल पैको कि आती है औहीं तो बहुति लेज है ये ले सकते हैं थे मेने से लीव को पर है अब यह मैंने मैं जो भीconnect कर जो था टो उसको क्या ही अ प्रोलल का से बीण लगा दिया है पनी में फननी left यसा बेकि की फार तो इसका पर कर दे की ढलल स्थे गात्यथ की था है रुख हो एक हमारे ट्रुखज़र Пल के घाका ग!!! मैं दूक फेल आ रही हूं ताकि इकल फेल बीजाए और बहुत अच्के सहीप आ एप एप घृब है सिसे को टूम इंसरा से इसको प्फलाना एप यौका मैं शक्राइब बहुत जल्दी वरेiral विडियो बेल न slept चाहिए विडिखा दिया व्यू जया इसी तरह से जैसे मैंने रेड़ी कर लिए है तो इसी तरह से मैं आपके जो हमने चोकलेट लिए रेड़ी किने वह भी चोकलेट आपके जो हमने डू रेड़ी किया है उसकी मैं इसी तरह से शीट रेड़ी कर लूगी इसलिए मैंने दोनों सेम साइज की मैंने पॉली बिताई को हवा भर बाएगी ना वहा निकल जाएकी तो हम तो इसमें तो भी जनलते हम वारेबं के रवा को पर पजो एगी बार साथ हैं वारेबं के रवा अटो फ़रisel व हम ऊणाद हो जाएकी हगीयग तो इकल शीट हमारी उबन के रेडी हो गई है अब हम इसको क्या करेंगी इसको थोड़ा सा उठा करके कहची से इसको कार्ड दोंगी मैं इसको इसको पहले अलग कर लिए पॉली है क्योंकि और हलका सोयल में इस पे लगाई दिया था तो कोई दिक्कत नहीं आईगी आपको इ क्युंके के निकल दाएंगी तो इस संब और मैं जो लेकर करके इसको इसको रखोऑन वहीमें हने iamcam और रखना क्यठे़ा से सब्सक्राइट थो इसको इसको रखना था इसको क्यूदा मां इत था करके भाए वार निकल दाए तो इसस« लाषर दूht आप में इसको को यहां इस तरह से और इसको कच्छे से इकोल कर देती हूं ताकि चिपक जाए इच्छे से और हाथों से थोड़े दोड़ा दोगे कि इसकी पन्नी को मैं हटा दूंगे देखे कितना इजी है ना पन्नी पेकलने से बहुत हमारी शीट भी पास चिते आद रहा थी एक्वल और इसको नुकालने भी कोई दिकत नहीं आती है तो बस इसको में कर दिया है मैंने अब मैं इसको रोल रैडी करूंगी इसको हातों से अब थोड़ा दवा दीजिए ताकि जो हमारा चॉकलेट आना अच्छे से चिपक जाए तो इसको में रोल राइडी कर दूंगी इस तरह से हातों से प्रैस करके रोल रूना देंगे आँ अगर आपको में रैसी पीज अच्छे लगती है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक की सब्सक्राइब पीजिए शेयर कीजिए जाद से अधा अब बैल आके दवारा ना भूलें ताकि मेरे निवीडिकर्टर सब्सक्राइल आपके पास आई और यह देखिए अब मैं इसको अब इसको काम हमारा और कुछ भी नहीं रहे गया इसमें हमें तीन खंटे क्लिए इसक पार हम अब बागे यह वॉसमें गॉलते पर जम आए तो इसमें कुर्ण पर दो हमारे चिप्स हमारे प्सक्राइब आप मैं जाप को 25 hour जया जिया है, तो इसाइए लिए काई है, स वंपाना काई है, अब कि ऊसी थीज़ के लूगर, ग्रांद जाद है, जाद को जाना है, अरो तो अब इसको हाथ से भी सैट कर देंगे तो बहुत अलाम से चिबल जाएगी इस तार से मैं सारे क्लाइज़ तो कट कर लूगी और मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इसको पकाना है ब्राउन होनी तक बहुत ज़्यादा हाई पर नहीं करना है ताकि अंदर तक रूंज ज़िए तो ज़िए थोड़ी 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 तो मेरे हाथ से सैट कर दी आच्छे वे दिखत नहीं आएगी तो बहुत एजी हमारे विशुआ पर रेडियो रहेंगे और लुक राइस बहुत यप्लियमी और खाने बहुत जॉदिश वानिला का इसमें फ्लेवर आएग पर पकाई ब्राउन होने तर इसके नहीं पाइट नहीं दिख रहे है वह ब्राउन हो जाए लगी तो बस यह पर जाएंगे और बहुत ही चॉकल्ट सपून के रेडियो जाएंगे यह देखिए कि प्याले लगा जाए ना इसको टकते हैं बहुत यह आदर स्थ हमारे जोए चॉकल्ट सपून के रेडियो हैं बच्चो को बपस नाते हैं यह देखिए हमारे चॉकल्ट सपून के रेडियो हैं और अब मैं इसको और अच्छा दिखाने के और ब्यूट्फुल लगें और थोड़ा सा मीठे मीठर से स्वाद बहुत अच्छा सा लगे तो इसकी उपर म चॉकल्ट सब्नके रेडियो जाएंगे तुछ रड़ दगुते पियारे तो इसपे अच्छा चॉकल्ट सब्नके दयार हो जाएंगे बहुत ही कम इकयोंट्स में अगर आसे पेच्छे लगे तो प्लिज दूआरे चानल को लाइक किई । शुक्कर किजिए शेयर किजिए म झाल झाल